नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 13 मई 2020 और स्वागत है आपका Editorial Discussion में। आज हमें तीन इश्यूज डिस्कस करने हैं। सबसे पहले हम महामारी की सिचुएशन में फेडरल स्ट्रक्चर से संबंधित आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। दूसरे नंबर पर जैम यानी जनधन आधार मोबाइल ट्रिनिटी के अगेंस्ट जो आर्टिकल है इसे हम डिस्कस करेंगे। और तीसरे नंबर पर हम डिस्कस करेंगे महामारी की सिचुएशन में स्टेट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट की फाइनेंशियल कंडीशन से संबंधित। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल हमारे देश के फेडरल स्ट्रक्चर से संबंधित है। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो, कोविड नाइन्टीन की महामारी से निपटने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 को इन्वोक किया और पूरे देश में लॉकडाउन लगा दिया। पब्लिक एक्टिविटीज पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई। लॉकडाउन का अभी फिलहाल तीसरा फेज चल रहा है। डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 में प्रोविजन ये है, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डिजास्टर से निपटने के लिए स्टेट गवर्नमेंट्स को गाइडलाइंस इशू की जा सकती हैं और स्टेट गवर्नमेंट्स को उन गाइडलाइंस को इन्फोर्स करना होता है। यही किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। बट देखो, राइटर्स के द्वारा कहा जाता है इस प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट्स को गाइडलाइंस इशू करना और स्टेट गवर्नमेंट्स को इतनी भी आज़ादी ना देना कि वो उन गाइडलाइंस को रिवाइज कर सकें, ये ना सिर्फ काउंटर प्रोडक्टिव है बल्कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी है। दो एस्पेक्ट्स पर आप यहां पर फोकस कीजिएगा, एक एक करके हम दोनों एस्पेक्ट्स को डिस्कस करेंगे। क्यों सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट्स को गाइडलाइन इशू करना काउंटर प्रोडक्टिव है और क्यों अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। पहले बात करते हैं काउंटर प्रोडक्टिव क्यों है। देखो, जब तीसरा लॉकडाउन स्टार्ट हुआ, मतलब लॉकडाउन का जब तीसरा फेज स्टार्ट हुआ 4 मई से, उससे पहले देश के जिलों को अलग-अलग जोन्स में डिवाइड कर दिया गया, ग्रीन जोन, ऑरेंज जोन और रेड जोन। कौन सा जिला कौन से जोन में आता है इसके आधार पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने छूट दी विभिन्न स्टेट्स को कि आप पब्लिक एक्टिविटीज को ओपन कर सकते हो ग्रीन जोन में, लेकिन रेड जोन में आप पब्लिक एक्टिविटीज को ओपन नहीं कर सकते। इस प्रकार से जोन के आधार पर विभिन्न जिलों में पब्लिक एक्टिविटीज को ओपन करने की छूट दी गई। बट देखो, बात यह है, आरोप लगता है स्टेट गवर्नमेंट्स की तरफ से कि दिल्ली में बंद कमरे में बैठ के बाबू लोग ये नहीं पता लगा सकते कि कौन सा जो जिला है वो ग्रीन जोन में आता है, कौन सा रेड जोन में आता है। स्टेट गवर्नमेंट्स ग्राउंड लेवल पे काम करती हैं, उन्हें सिचुएशन का ज़्यादा पता है, वो ज़्यादा बेहतर ढंग से विभिन्न जिलों को इन तीन जोन्स में अच्छे से क्लासीफाई कर सकते हैं। जैसे केरला का एग्जाम्पल दिया जाता है।
केरला देखो बहुत हद तक कोविड 19 की कर्व को फ्लैट करने में कामयाब हो पाया है, नए केसेस नहीं आ रहे हैं सामने केरला में। तो केरला ने जब पब्लिक एक्टिविटीज़ को ओपन करने की कोशिश की तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा खत लिख दिया गया केरला गवर्नमेंट को कि आप हमारी डायरेक्शंस के विरुद्ध जाके काम कर रहे हो, आप ऐसा मत कीजिए क्योंकि ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के विरुद्ध होगा। तो इसीलिए राइटर के द्वारा कहा जाता है कि ये जो सेंट्रलाइज्ड अप्रोच है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट्स को गाइडलाइन इशू करना, ये सही नहीं है। इससे तो देश की इकोनॉमी को नुकसान होगा और विभिन्न स्टेट्स ना तो बेहतर ढंग से इकोनॉमी को ओपन कर सकेंगे, ना ही बेहतर ढंग से कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ाई जीत सकेंगे। तो ये पहला एस्पेक्ट है कि क्यों सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट्स को इस प्रकार से गाइडलाइंस इशू करना अनप्रोडक्टिव हो सकता है, काउंटर प्रोडक्टिव हो सकता है। अब बात करते हैं दूसरे एस्पेक्ट की। दूसरा एस्पेक्ट काफी इंपॉर्टेंट है, ये क्यों अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। देखो बेसिक्स की बात पहले करते हैं। हमारे संविधान का जो शेड्यूल सेवंथ है इसमें तीन लिस्ट दी हुई हैं, एक यूनियन लिस्ट, एक स्टेट लिस्ट और तीसरे नंबर पर कॉन्करेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट में जो एंट्रीज आती हैं उन पर कानून बनाए जा सकते हैं पार्लियामेंट के द्वारा। स्टेट लिस्ट में जो एंट्रीज आती हैं उन पर कानून बनाए जा सकते हैं स्टेट असेंबलीज के द्वारा। और तीसरे नंबर पर कॉन्करेंट लिस्ट में जो एंट्रीज आती हैं उन एंट्रीज पर कानून बनाए जा सकते हैं ना सिर्फ पार्लियामेंट के द्वारा बल्कि स्टेट असेंबलीज के द्वारा भी। और ये जो पावर्स है ना, ये को एक्सटेंसिव हैं। को एक्सटेंसिव का क्या मतलब होता है? जिन एंट्रीज पर पार्लियामेंट कानून बना सकती है उन एंट्रीज पर सेंट्रल गवर्नमेंट डिसीजन भी ले सकती है, एग्जीक्यूटिव डिसीजन की हम बात कर रहे हैं। उसी प्रकार से जिन एंट्रीज पर स्टेट असेंबलीज कानून बना सकती हैं उन एंट्रीज पर स्टेट गवर्नमेंट्स एग्जीक्यूटिव डिसीजन ले सकती हैं, और उसी प्रकार से कॉन्करेंट लिस्ट। इसके अलावा आर्टिकल 248 हमारे संविधान का यह कहता है, मान लीजिए कोई एंट्री किसी भी लिस्ट में नहीं आती है, ना तो स्टेट लिस्ट में है, ना यूनियन लिस्ट में ना है, ना कॉन्करेंट लिस्ट में है, तो ये जो बची हुई एंट्रीज है ना, इन पर कानून बनाने की पावर होगी पार्लियामेंट की। डिजास्टर मैनेजमेंट पर कानून कब बना? 2005 में बना। तो डिजास्टर से संबंधित एंट्री किसी भी लिस्ट में नहीं थी। तो जैसा मैंने आपको बताया कि कोई एंट्री अगर किसी भी लिस्ट में नहीं आती है तो उस पर कानून बनाने की पावर होती है पार्लियामेंट पर, और पार्लियामेंट ने कानून बना दिया 2005 में डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005। एक और काफी इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है लॉ के स्फीयर्स में हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का। ये सुप्रीम कोर्ट ने 2005 के अपने एक जजमेंट में भी क्लैरिफाई किया था, Godfrey Phillips versus state of UP and others case में। क्या प्रिंसिपल होता है, क्या डॉक्ट्रिन होता है हारमोनियस कंस्ट्रक्शन का? जब देखो दो लॉज के बीच या फिर एक ही लॉ के दो प्रोविजंस के बीच कॉन्फ्लिक्ट होता है तो ओवरऑल इंटेंट को देखा जाता है। मैं आपको एक एग्जाम्पल की सहायता से बताता हूं।
आप टेक्निकलिटीज में नहीं जाइएगा, कंसेप्ट समझने की कोशिश कीजिएगा। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में दो प्रोविजंस हैं। एक प्रोविजन ये कहता है कि जो सरकारी कर्मचारी हैं वो इलेक्शन लड़ने वाले कैंडिडेट्स की किसी भी प्रकार से मदद नहीं कर सकते हैं, वोटिंग कर सकते हैं, इसके अलावा कोई मदद नहीं कर सकते हैं। लेकिन एक प्रोविजन ऐसा भी है जो कहता है कि government officials can nominate the candidates, तो दोनों के बीच कंफ्लिक्ट हो गया ना। तो जब भी इसी प्रकार का कोई कंफ्लिक्ट आता है दो कानूनों के बीच या फिर एक कानून के दो पार्ट्स के बीच, तो ओवरऑल इंटेंशंस को देखा जाएगा। जब कानून बनाया गया था तो ओवरऑल इंटेंशंस क्या थी और उसके हिसाब से कंसिस्टेंसी इस्टाब्लिश करने की कोशिश की जाएगी दोनों कानूनों के बीच या फिर एक कानून के दोनों प्रोविजंस के बीच। तो ये हमने कुछ बेसिक्स की बात कर ली और ये आर्टिकल के नाम भी आप याद रख सकते हो जो हमने डिस्कस किया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट्स की पावर जो होती है वो को एक्सटेंसिव होती है। मतलब आर्टिकल 73 के अनुसार पार्लियामेंट जिन सब्जेक्ट्स पर कानून बना सकती है उन सब्जेक्ट्स पर सेंट्रल गवर्नमेंट डिसीजन भी ले सकती है, एग्जीक्यूटिव डिसीजन की हम बात कर रहे हैं। उसी प्रकार से स्टेट असेंबली जिन सब्जेक्ट्स पर कानून बना सकती है सातवें शेड्यूल के अनुसार उन्हीं सब्जेक्ट्स पर स्टेट गवर्नमेंट कोई डिसीजन भी ले सकती है। अब आप पूरा कंसेप्ट समझिए, मतलब बेसिक्स की हमने बात कर ली। अब हम बात करेंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा स्टेट गवर्नमेंट्स को डायरेक्शंस देना महामारी की सिचुएशन में क्यों अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। देखो, महामारी जो है वो डिजास्टर है या फिर नहीं है। सर्टेनली डिजास्टर मान सकते हैं महामारी को, क्योंकि डिजास्टर की डेफिनेशन काफी ज्यादा ब्रॉड है। वैसे डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट में जो डिजास्टर की डेफिनेशन है उसमें महामारी का जिक्र नहीं है, लेकिन जिस प्रकार के हालात हैं आप बोल सकते हो ये एक डिजास्टर है और इसीलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को इन्वोक किया। बट देखो, जैसा हमने डिस्कस किया कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को बनाया गया था पार्लियामेंट के द्वारा रेजिडरी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए। आर्टिकल 248 के अनुसार डिजास्टर किसी भी लिस्ट में नहीं आता था सातवें शेड्यूल की, इसलिए पार्लियामेंट ने अपनी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए इस सब्जेक्ट पर कानून बना दिया और जिसे अब इन्वोक भी कर दिया गया है। लेकिन सातवें शेड्यूल के अनुसार कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो स्पेसिफिक लिस्ट में आते हैं, जैसे पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन। ये देखो दूसरी लिस्ट में आता है, स्टेट लिस्ट में। और अभी महामारी की सिचुएशन में सबसे बड़ी जो दिक्कत है किसकी है, हेल्थ की है। और हेल्थ के इशू पर मेन जो एक्शंस लिए जाने चाहिए थे वो स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा लिए जाने चाहिए थे, क्योंकि हेल्थ जो है वो स्टेट लिस्ट में आता है। इवन देखो एक और सब्जेक्ट जो साफ तौर पर कॉन्करेंट लिस्ट में आता है वो है prevention of interstate spread of contagious and infectious disease.
ये सब्जेक्ट कौन सी लिस्ट में आता है? तीसरी लिस्ट में। मतलब पार्लियामेंट और स्टेट असेंबलीज दोनों कानून बना सकते हैं इससे निपटने के लिए। और इनफैक्ट इस सब्जेक्ट पर ऑलरेडी एक कानून है, आपको पता भी है, बताइए जल्दी से बताइए। एपिडेमिक डिजीज एक्ट अठारह सौ सतानवे। देखो, इस एक्ट के प्रोविजंस के अनुसार स्टेट गवर्नमेंट्स अप्रोप्रिएट मेजर्स लेती हैं ताकि इन्फेक्शियस डिजीज और कंटाजियस डिजीज को स्प्रेड होने से रोका जा सके। मतलब इस इन एक्ट को जब इन्वोक किया जाता है तो ज़्यादा पावर्स स्टेट गवर्नमेंट्स के पास होती हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट का काम होता है सिर्फ इंस्पेक्शन और उन पर्सन्स को डिटेन करना जो कंट्री में आ रहे हैं या फिर कंट्री से जा रहे हैं। लेकिन इस एक्ट को ओवरकम कर दिया गया और सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 को इन्वोक किया, जो कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। समझ गए? मतलब राइटर्स के व्यू पॉइंट के हिसाब से अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्यों है? अनकॉन्स्टिट्यूशनल इसलिए है राइटर के हिसाब से कि एक तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट बनाया गया था रेजिडुरी पावर्स का इस्तेमाल करते हुए। अभी जो महामारी की सिचुएशन है इसे डिजास्टर कहा तो जा सकता है, लेकिन डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 में स्पेसिफिकली बोला नहीं गया है कि पेंडेमिक को डिजास्टर माना जाएगा, जबकि इन्फेक्शियस डिजीज से डील करने के लिए ऑलरेडी कानून बने हुए हैं जिनमें ज़्यादा पावर्स स्टेट गवर्नमेंट्स के पास होती है, लेकिन उन कानूनों को ओवरकम करके डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट को इन्वोक करके सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डायरेक्शंस दी जा रही हैं स्टेट गवर्नमेंट्स को, तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है राइटर्स के व्यू पॉइंट्स के हिसाब से। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल जैम ट्रिनिटी से संबंधित है। जैम का मतलब है जनधन आधार मोबाइल। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। जीन ड्रीज और रितिका खेड़ा के द्वारा ये आर्टिकल लिखा गया है। जीन ड्रीज तो पिछले कुछ सालों से आधार के ही खिलाफ लिख रहे हैं, मतलब इनके ऑलमोस्ट हर एक आर्टिकल में जो थीम होती है वो आधार के अगेंस्ट होती है। खैर डिस्कस कर लेते हैं आज इन्होंने क्या लिखा है। ये बोलते हैं कि इकोनॉमिक सर्वे 2015 के चैप्टर थ्री में सबसे पहली बार जैम वर्ड निकल के आया था, जनधन आधार मोबाइल, और बार बार इस वर्ड की प्रेस की गई है। उसके बाद जो इकोनॉमिक सर्वेज रिलीज हुए हैं, बोला यह गया था सरकार के द्वारा विभिन्न स्कीम्स के अंतर्गत कैश ट्रांसफर करने के लिए जैम बहुत ही बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर साबित होगा। इवन सरकार के लोगों के द्वारा ये बातें भी बोली गई कि यूनिवर्सल बेसिक इनकम स्कीम अगर सरकार के द्वारा चलाई गई है तो इंफ्रास्ट्रक्चर ऑलरेडी तैयार है जैम की फॉर्म में, यानी जनधन, आधार और मोबाइल की फॉर्म में।
आपने देखा कि जन धन अकाउंट्स हमारे देश में बहुत ज़्यादा खुले हैं पिछले कुछ सालों में। आधार कार्ड तो ऑलमोस्ट अभी सभी के पास है और मोबाइल का जो कवरेज है वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। तो तीनों को अगर मिला दें तो इसकी सहायता से विभिन्न स्कीम्स के अंतर्गत बेनिफिशरीज को काफ़ी आसानी से कैश ट्रांसफ़र किया जा सकता है। इवन नीति आयोग के सीईओ ने तो ये बात भी बोल दी थी कि बेनिफिशरीज कैश प्राप्त कर सकते हैं सिर्फ एक थंब इंप्रेशन की सहायता से थर्टी सेकेंड्स में। बैंक जाने की जरूरत नहीं है आपको, आपको किसी प्रकार के डेबिट कार्ड की जरूरत नहीं है। राइटर्स के अनुसार ये जो बबल है जो बनाया गया था जैम के बारे में कि जैम बहुत बढ़िया है, इसे इमरजेंसी की सिचुएशन में इस्तेमाल किया जाएगा, वो बबल अब टूट गया है क्योंकि इमरजेंसी की सिचुएशन है और जैम का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। वैसे कुछ एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं पूरी तरह से हम यूं नहीं कह सकते कि जैम का इस्तेमाल नहीं हो रहा है, कम से कम जैम का जो पहला वर्ड है जनधन, जनधन का तो इस्तेमाल हो रहा है ना। सरकार ने जो पैकेज अनाउंस किया प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज, उसमें एक प्रोविजन ये था कि आने वाले तीन महीनों के लिए जो वुमन जन जनधन अकाउंट होल्डर्स हैं उनको हर एक महीने पाँच सौ रुपये की रकम दी जाएगी। तो जो रकम दी जाएगी वो जनधन अकाउंट में ही दी जाएगी ना। तो आप कैसे कह सकते हो कि जनधन अकाउंट का इस्तेमाल नहीं हो रहा है? राइटर्स बोलते हैं हाँ हो रहा है, बट जनधन अकाउंट के बजाय नरेगा कार्ड्स का ज़्यादा अच्छे से इस्तेमाल हो सकता है। अब देखो आगे के आर्टिकल में राइटर कंपैरिजन करते हैं कि सरकार जनधन अकाउंट में पैसा डाल रही है, जबकि सरकार मनरेगा होल्डर्स को मनरेगा के अकाउंट्स में पैसा डालती तो ज़्यादा इफेक्टिव रहता। कैसे? पहला रीजन ये बताते हैं राइटर कि देखो जनधन स्कीम जब लॉन्च की गई थी ना तो बैंक वालों को टारगेट दे दिया गया कि आपको इतने bank accounts particular time span में खोलने हैं। तो बहुत सारे बैंक कर्मचारियों ने टारगेट पूरा करने के चक्कर में एक एक पर्सन के दो दो अकाउंट खोल दिए, बिना डॉक्यूमेंट्स के अकाउंट खोल दिए, और अकाउंट ओपन के बाद डॉक्यूमेंट्स की प्रॉपर वेरिफिकेशन भी नहीं हुई, जैसे बायोमेट्रिफिकेशन जो होनी चाहिए थी वो ठीक से नहीं हुई। इसके अलावा देखो बहुत सारे जन धन अकाउंट होल्डर्स ने अकाउंट खुलने के बाद अपने खाते को इस्तेमाल किया ही नहीं, तो अभी कोई डेटा नहीं है कि कितना जो जन धन अकाउंट्स हैं वो ऑपरेशनल हैं। जबकि दूसरी तरफ बात करें मनरेगा कार्ड होल्डर्स की, यहाँ पर देखो ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी है, यहाँ पर फर्जीवाड़ा कम है क्योंकि पंचायत लेवल पे आइडेंटिफाई किया जाता है मनरेगा कार्ड होल्डर्स को, और ज़्यादातर जो मनरेगा कार्ड होल्डर्स हैं वो गरीब लोग होते हैं, जबकि इवन काफ़ी सारे मिडिल क्लास लोगों ने भी जनधन अकाउंट ओपन किए हुए हैं। अभी जैसे खबरें आ रही हैं कि काफ़ी मिडिल क्लास के लोगों को भी पाँच सौ पाँच सौ रुपये मिले हैं, लेकिन ऐसा नरेगा कार्ड होल्डर्स के साथ नहीं है। इवन देखो कवरेज भी ज़्यादा है नरेगा कार्ड होल्डर्स का। ऑलमोस्ट नरेगा कार्ड होल्डर्स हैं चौदह करोड़ संख्या की हम बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ जनधन अकाउंट होल्डर्स कितने हैं, बारह करोड़।
तो मतलब कवरेज मनरेगा कार्ड होल्डर्स की ज़्यादा है। और इवन देखो काफ़ी सारे बेनिफिशरीज एक्सक्लूडेड हैं जनधन अकाउंट से, लेकिन मनरेगा में एक्सक्लूजन काफ़ी कम बेनिफिशरीज का है। तो ये सारे आर्गुमेंट्स देते हुए राइटर कहते हैं कि मनरेगा कार्ड होल्डर्स के खातों में पैसे डाले जा सकते थे बजाय जनधन अकाउंट होल्डर्स के खातों में। अगर ऐसा होता तो ज़्यादा इफेक्टिवनेस आती, ज़्यादा बेनिफिशरीज को फ़ायदा होता, ज़्यादा अच्छे से फंड्स का यूटिलाइजेशन होता। तो कहने का मतलब यही है राइटर्स के अनुसार, जैम जिसके बारे में एक बबल क्रिएट किया गया था, ये बहुत बढ़िया है कैश ट्रांसफ़र करने के लिए, ये बबल अब टूट चुका है। जैम में जे वर्ड का इस्तेमाल हुआ यानी जनधन अकाउंट का, लेकिन इसके बजाय अगर मनरेगा कार्ड होल्डर्स के खातों में पैसे डाले जाते वो ज़्यादा इफेक्टिव रहता। तो ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया जैम के अगेंस्ट। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स की फाइनेंशियल कंडीशन से संबंधित है। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो अभी खास करके स्टेट गवर्नमेंट्स की फाइनेंशियल कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पूरी तरह से ठप हो गई और आधे जो रेवेन्यू के सोर्सेज थे स्टेट गवर्नमेंट्स के वो बिल्कुल एक प्रकार से फ्रीज हो गए। देखो आधा रेवेन्यू स्टेट गवर्नमेंट्स को तीन सोर्सेज से प्राप्त होता है। एक तो शराब की बिक्री से, अभी शराब जो है वो जीएसटी के अंडर नहीं आती है। दूसरा प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शंस के ऊपर जो स्टाम्प ड्यूटी लगती है इससे स्टेट गवर्नमेंट्स को रेवेन्यू प्राप्त होता है। और तीसरे नंबर पर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर सेल्स टैक्स से। लेकिन तीनों चीज़ें बंद हो गई, तो इस वजह से रेवेन्यू आना बिल्कुल बंद हो गया स्टेट गवर्नमेंट्स को। और अभी ज़्यादातर स्टेट गवर्नमेंट्स के पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि वो अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी दे सकें। देखो अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट की फाइनेंशियल कंडीशन अलग अलग है, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है फाइनेंशियल कंडीशन सभी स्टेट गवर्नमेंट्स की खराब है। रेवेन्यू के सोर्सेज बिल्कुल फ्रीज हो गए, लेकिन खर्चा तो उतना ही हो रहा है ना। पहले जो लोन लिया है उस पर इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, सोशल सिक्योरिटी स्कीम्स जो चली हुई हैं उनको भी इंप्लीमेंट करना है और स्टाफ को सैलरीज भी देना है। खर्चों में कोई कमी नहीं आई, लेकिन रेवेन्यू आना बंद हो गया। इवन देखो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, ये तो वो स्टेट्स हैं जिनके बारे में कहा जाता है इनकी फाइनेंशियल कंडीशन बाकी स्टेट्स के अपेक्षाकृत अच्छी होती है, फॉर एग्जांपल यूपी, बिहार। लेकिन ये स्टेट्स भी अब सेंट्रल गवर्नमेंट से मांग कर रहे हैं कि आप हमें ग्रांट दीजिए, लोन मत दीजिए, ग्रांट दीजिए, मतलब पैसा दीजिए और हमसे वापस ना लीजिए, ताकि हम फिलहाल की सिचुएशन में अपने स्टाफ को सैलरीज दे सकें और अपना काम चला सकें। एक और इंपॉर्टेंट बात वैसे यहाँ पर देखो, पहले जो खर्चा था वो तो था ही, लेकिन हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर पर फिलहाल की सिचुएशन में काफ़ी ज़्यादा खर्च हो रहा है।
तो इसीलिए इस सिचुएशन से निपटने के लिए काफ़ी सारी स्टेट गवर्नमेंट्स अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी काट रही हैं। सभी नहीं, मतलब कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स अपने एम्प्लॉयज़ की सैलरी काट रही हैं, पेंशन बेनिफिट्स को कम किया गया है ताकि खर्च को कम किया जा सके। इस सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए बहुत सारे स्टेट्स ने शराब की बिक्री को ओपन कर दिया ताकि कुछ तो रेवेन्यू प्राप्त हो स्टेट गवर्नमेंट्स को, फॉर एग्जांपल तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र। लेकिन देखो शराब की दुकानों के बाद बाहर इतनी ज़्यादा भीड़ लगी, सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ा दी गई, इससे तो बल्कि खतरा और भी ज़्यादा पैदा हो जाता है, कहीं जो वायरस का ट्रांसमिशन है वो और ज़्यादा ना हो जाए, मतलब वायरस ज़्यादा ना फैल जाए। और कुछ स्टेट गवर्नमेंट्स के बारे में आर्टिकल में ये कहा जाता है, फॉर एग्जाम्पल तेलंगाना, एक तरफ देखो ये स्टेट गवर्नमेंट्स सेंट्रल गवर्नमेंट से मांग करती हैं कि आप लॉकडाउन को और ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया कर दीजिए, और दूसरी तरफ यही स्टेट गवर्नमेंट्स सेंट्रल गवर्नमेंट को ये भी बोलती हैं कि आप हमें फंडिंग भी दीजिए, मतलब ग्रांट भी दीजिए। ये तो देखो एक आसान रास्ता है सिचुएशन को अवॉइड करने का। लॉकडाउन को एक्सटेंड करना तो बिल्कुल आसान रास्ता है। गवर्नेंस की परीक्षा तो तब होगी जब आप दोनों चीज़ों को साथ लेके चलते हो, आप महामारी से भी निपटते हो लेकिन धीरे-धीरे इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को भी रिवाइव करते हो ताकि ताकि लाइवलीहुड्स को बचाया जा सके। अब देखो क्वेश्चन एक ये उठता है कि स्टेट गवर्नमेंट्स सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा मांग रही हैं, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट की फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी है? इसका आंसर है नो। बट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ना काफ़ी तरीके हैं फाइनेंसिंग के। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट ने पेट्रोल पर जो ड्यूटी है वो तेरह रुपये इंक्रीज कर दी मार्च से लेके अभी तक, और डीजल पर सोलह रुपये इंक्रीज कर दी। इससे काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा सेंट्रल गवर्नमेंट को, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल के दाम कम हो गए हैं, उसका फ़ायदा कंज्यूमर्स तक सीधा सीधा पहुंचाने के बजाय सेंट्रल गवर्नमेंट ने ड्यूटी इंक्रीज कर दी और काफ़ी सारा पैसा इससे सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा। इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट पर बोरोइंग की कोई कंडीशन नहीं है, जबकि स्टेट गवर्नमेंट्स पर उधारी लेने की कंडीशंस होती हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट्स ये भी मांग कर रही हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से, अभी आप रिस्ट्रिक्शंस को कम कर दीजिए ताकि हम भी आरबीआई से पैसा उधार ले सकें। सेंट्रल गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? आज़ादी देनी चाहिए स्टेट गवर्नमेंट्स को कि वो अपने हिसाब से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को रिवाइव कर सकें अपनी असेसमेंट के आधार पर, क्योंकि देखो सभी स्टेट्स की सिचुएशन एक जैसी नहीं है और सभी स्टेट्स में सभी जिलों की सिचुएशन भी एक जैसी नहीं है। इसके अलावा एक काम सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये भी किया जा सकता है कि स्टेट गवर्नमेंट्स को अलाउ कर दिया जाए कि आप अपना फिस्कल डेफिसिट 4.5% तक बढ़ा सकते हो, अभी लिमिट 3% की है। उसी प्रकार से सेंट्रल गवर्नमेंट खुद का भी फिस्कल डेफिसिट बढ़ा सकती है करंट सिचुएशन से निपटने के लिए। तो ये हमने आर्टिकल डिस्कस किया सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स की फाइनेंशियल कंडीशन से संबंधित। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। आज हमने तीन इश्यूज को डिस्कस किया। Thank you, thank you very much for discussion.